Hey everyone, welcome to Finology Legal. नया साल आ रहा है और इसके साथ साथ कई सारी Competitive Exams की डेट भी अनाउंस हो गई है। तो आपकी कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी के लिए हमने 100 MCQs का Compilation तैयार किया है, जिसे हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे। Part 2 जल्दी अपलोड होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया जाएगा। इस video में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है जो एंड में रिवील की जाएगी, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। Current Affairs की और जानकारी पाने के लिए हमारे इस कोर्स को एनरोल करना मत भूलिए। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं हमारा video और देखते हैं आज का सबसे पहला सवाल। Which government will set up the world's largest floating solar project by 2023? सबसे बड़े प्रोजेक्ट की बात की जा रही है, तो ये सेटअप होने वाला है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। करीब 600 मेगावाट इसकी कैपेसिटी होगी नर्मदा नदी के ऊपर। अगला, that who was the first woman fighter pilot to take part in the parade of Republic Day 2021? पहली महिला फाइटर पायलट के बारे में सवाल है, तो इसका सही जवाब है भावना कंत। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। अगला है, who is the first US president to be impeached twice? दो बार किन्हें इम्पीच किया गया था। तो वैसे ये काफ़ी ईजी है, आप यहाँ पर ऑप्शंस देखेंगे, आप जवाब जान पाएंगे। सही जवाब है इसका ऑप्शन डी, डोनाल्ड ट्रंप। इन पर कुछ चार्जेस लगाए गए थे जिनकी वजह से इन्हें दो बार इम्पीच किया गया है। इसी के साथ Mister Joe Biden has been sworn in as the 46th president of USA. दोनों आपको पता होना चाहिए, जो बाइडन के भी बारे में एंड डोनाल्ड ट्रंप के बारे में। अगला सवाल है मोस्ट इनोवेटिव स्टेट के बारे में। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के अंडर सबसे इनोवेटिव स्टेट कौन सा है, आपको आइडेंटिफाई करना है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, कर्नाटका। इसे रिलीज किया जाता है नीति आयोग के द्वारा। कर्नाटका के साथ साथ यूनियन टेरिटरीज में दिल्ली ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया। अगला जो सवाल है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ डेज को कमेमोरेट किया है, तो आपको यहाँ पर उन्हें मैच करना है। आप चाहे तो video पॉज करके इसे देखकर फिर जवाब दे सकते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, जनवरी 23 को पराक्रम दिवस मनाया जाता है on the birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. अगला चाबहार डे मार्च 4 को। नवंबर 16 हम मनाते हैं फर्स्ट ऑडिट दिवस के रूप पर। इसमें हमने controller and auditor general of India के इंस्टीट्यूशन को इंपॉर्टेंस दी है। फिर है जनजातीय गौरव दिवस नवंबर 15 on the birth anniversary of Birsa Munda. अगला javelin throw day to honour Neeraj Chopra, क्योंकि इन्होंने रिसेंटली गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो ओलंपिक्स में। अगला है about selecting the odd one out. इसमें से आपको ऑड वन आउट सिलेक्ट करना है। सही जवाब है काफी इजी, पद्मश्रेष्ठ। पद्मा अवार्ड्स तीन कैटेगरीज में कन्फर किए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। ये दिए जाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। रिसेंटली मिस्टर शिंजो आबे को पद्म विभूषण से ऑनर किया गया था।
अगला, which is the first state to table a paperless budget? पहला पेपरलेस बजट कौन से स्टेट ने प्रेजेंट किया? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। इसी के साथ साथ रिसेंटली यूनियन बजट 2021 का भी पूरी तरीके से पेपरलेस प्रेजेंट किया गया था। एंड दुबई यूएई बन चुकी है पूरी दुनिया की पहली गवर्नमेंट जो 100% पेपरलेस बन चुकी है। तो ये तीन इंफॉर्मेशन उत्तर प्रदेश, बजट और दुबई आपको पता होनी चाहिए। अगला है who is the chairman of fifteenth finance commission? बहुत ही इंपॉर्टेंट कमीशन है। इसका सही जवाब है option B mister N K Singh. Finance commission हर पाँच साल में कॉन्स्टिट्यूट की जाती है by the president of India और रिसेंट के कमीशन ने रेकमेंड किया है करीब 41% का डेवोल्यूशन। अगला है centre has recently increase the upper limit of legal abortion till 24 weeks. तो आपको बताना है कि ये जो इंक्रीज की है लिमिट वो कौन से एक्ट में अमेंडमेंट करके लाई जाएगी। एमटीपी एक्ट ऑफ 1971। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ने 20 से 24 वीक्स तक की लिमिट को इंक्रीज किया है for the special category of women. Next है which country was the chairman of BRICS for 2021? Thirteen summit recently organise किया गया था। इसकी चेयरमैन कंट्री कौन सी थी? तो इसका बहुत ही ईजी आंसर है ऑप्शन डी इंडिया। देखिए ब्रिक्स का जो फुल फॉर्म है वो है Brazil, Russia, India, China and South Africa, जो कि इसकी मेंबर कंट्रीज हैं। तो आप आसानी से इसका जवाब दे सकते थे अगर आपको इसका फुल फॉर्म पता था। तो इसका सही जवाब है option D India. Recently thirteen summit हुई थी on the fifteenth anniversary of BRICS. Next है eleventh question which is about Gandhi peace prize for 2020। इसे रिसेंटली कन्फर किया गया था to mister Sheikh Mujibur Rahman and 2019 का अवार्ड दिया गया है to mister Sultan Qaboos bin Said. ये एक एनुअल अवार्ड है जिसे 1995 से कन्फर किया जा रहा है to everyone irrespective of any discrimination. अगला है अबाउट दादा साहेब फाल्के अवार्ड, जो कि बहुत ही प्रेस्टीजियस और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे रिसेंटली अवार्ड किया गया था to mister Rajinikanth. National film awards काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके under best actor, best actress की भी कैटेगरीज अनाउंस की गई थी और बेस्ट हिंदी फिल्म अवार्ड दिया गया है छिछोरे को। अगला है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स, ये किसके द्वारा अनाउंस किया जाता है या रिलीज किया जाता है? So this is been announced by Ministry of Housing and Urban Affairs. इसमें बैंगलोर एंड शिमला ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है in their respective categories. Next है मैच द फॉलोइंग। तो आप क्या कर सकते हैं, इसे फिर से पॉज कीजिए, थोड़ा देखिए, मैच कीजिए और फिर जवाब दीजिए। इसका सही जवाब है option B. World happiness report के अनुसार 139th पोजीशन है इंडिया की और सबसे अच्छा परफॉर्म किया था फिनलैंड ने। According to the gender gap report, Iceland performed the best और इंडिया का रैंक है 140th।
ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के अनुसार इंडिया का रैंक है फोर्टी सिक्स्थ और स्विट्जरलैंड ने सबसे अच्छा किया। अगला है ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स, जिसमें इंडिया की रैंक है सेवेंथ और पोर्टो रिको ने सबसे बुरा परफॉर्म किया। नेक्स्ट है अकेडमी अवार्ड्स के बारे में, that they are also known as, so they are also called as the Oscar awards. Recently 93rd academy awards announce किए गए थे, जिसमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड दिया गया था नोमैडलैंड को। इसमें और भी कैटेगरीज जैसे कि बेस्ट एक्ट्रेस, बेस्ट एक्टर वगैरह भी अनाउंस किए गए थे। अगला सवाल है about who became the first Indian fighter to win the MMA world championship. क्योंकि ये पहले इंडियन फाइटर की बात हो रही है इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सही जवाब है option D Arjun Bhullar. He has become the one heavyweight world title winner and इन्होंने लड़ाई लड़ी थी अगेंस्ट किंग ब्रांडन। ये इवेंट सिंगापुर में ऑर्गेनाइज किया गया था। अगला है about Whitley awards. What is the other name for these awards, ये आपको बताना है। इसका सही जवाब है option B green Oscars. Recently Nuklu Phom जो कि नागालैंड से हैं, ये इकलौते इंडियन थे चा-, सात कंजर्वेशनिस्ट में से जिन्हें ये अवार्ड दिया गया था। एटीन्थ क्वेश्चन पूछा जा रहा है ढोलावीरा और काकतिया रुद्रेश्वर टेम्पल के बारे में। ये दोनों अभी रिसेंटली न्यूज में थे, आपको इसका रीजन बताना है। यस, तो इसका करेक्ट आंसर है option C that they have been listed under the UNESCO's world heritage site. जो काकतिया टेम्पल है वो तेलंगाना में है और ढोलावीरा गुजरात के रन ऑफ कच्छ में। अब टोटल इंडिया में 40 वर्ल्ड हेरिटेज, अ, साइट्स हैं। Next is about Pegasus, that what is Pegasus. तो पेगासस बेसिकली एक स्पाईवेयर है। ये एक काफ़ी हाईली सोफिस्टिकेटेड स्पाईवेयर है जो कि रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। इसे Israeli spyware maker NSO group के द्वारा बनाया गया है। अगला सवाल है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के बारे में कि who is responsible for the ministry. आप में से काफ़ी लोग इस, इसके बारे में पहली बार सुन रहे होंगे। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी नन, क्योंकि इसके रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर हैं मिस्टर अमित शाह। इसे जुलाई 2021 को बनाया गया था इंडिया में कोऑपरेटिव मूवमेंट को प्रमोट करने के लिए। So the next question is about who is the youngest ever chess grand master in history. इसका करेक्ट आंसर है Abhimanyu Mishra. He is basically a 12 year old kid जो कि बन गए हैं youngest ever grand master. Next is about who were the runner ups in the ICC world test championship. यहाँ पे आपको रनर अप बताना है पर टेस्ट चैंपियनशिप का। Correct answer is option B India. Recently New Zealand ने ये चैंपियनशिप जीती थी, इंडिया को डिफीट कर गए और प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया है काइल जेमिसन को and player of the series to Kane Williamson.
Next is about which state has now become the first state, पहला स्टेट जिनके पास एक से ज़्यादा ऐसी सिटीज़ हैं जिनके पास वाटर प्लस सर्टिफाइड का टैग हो। So the correct answer is Andhra Pradesh. Swachh Survekshan के सर्वे के अंडर इसे ये प्रोवाइड किया गया था, बट इंदौर पहली सिटी है जिसे वाटर प्लस सर्टिफाइड सिटी का टैग दिया गया था। अगला है about Kigali amendment. Kigali amendment is under which of the following, इनमें से किसके अंडर आती है? Correct answer is Montreal protocol. Montreal protocol basically एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो अर्थ को ओजोन डिस्ट्रॉइंग केमिकल से प्रोटेक्ट करता है। इसके अंडर हमें एच एफ सीज को इंक्लूड करना था and that is why Kigali amendment को इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट इज अबाउट मत्स्य, जो कि एक व्हीकल है, ये इनमें से कौन से मिशन के अंदर लॉन्च की गई है? Correct answer is option C, deep ocean mission. So deep ocean mission एक इनिशिएटिव है ministry of earth and sciences का, जिसके अंदर हम सी और डीप ओशन को एक्सप्लोर करेंगे, इनके रिसोर्सेज को भी। Next is about which of the following is not a member of Quad. तो Quad is basically a quadrilateral security dialogue जो कि है USA, India, Australia and Japan के बीच में। तो इसमें से जो ऑड वन आउट है वो है South Africa. Important news is कि यूएस प्रेसिडेंट ने रिसेंटली पहला क्वाड लीडर समिट को ऑर्गेनाइज किया था in person, and that is why it is an important fact. So the twenty seventh question is about the blue flag certification. ये किस चीज़ से रिलेटेड है? सो, ये सर्टिफिकेशन रिलेटेड है बीच से। जो सबसे क्लीनेस्ट बीचेस होते हैं उन्हें ये सर्टिफिकेशन दिया जाता है। रिसेंटली कोवलम बीच और ईडन बीच को भी ये टैग दिया गया और अब टोटल इंडिया के पास दस सर्टिफाइड बीचेस हैं। अगला सवाल है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स के बारे में। इसमें इंडिया की रैंक क्या थी? तो इसमें इंडिया की रैंक है ट्वेंटी सिक्स। इसे अनाउंस किया जाता है हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा और इसमें सिंगापुर ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया। आगे हम बढ़ेंगे टोक्यो ओलंपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में और फिर उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। What is common between Neeraj Chopra and Bajrang Punia? तो ऑप्शंस को आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं। Correct answer is option C, that they both participated in Olympics. अगला है that this was for which number of time कि जापान ने ओलंपिक गेम्स को ऑर्गेनाइज किया है। तो जापान ने इसे ऑर्गेनाइज किया है fourth time. And what was the position of India in Tokyo Olympics and Paralympics respectively? तो दोनों आपको ध्यान से बताना है, ओलंपिक्स और पैरालंपिक्स दोनों के बारे में। Correct answer is option A, forty eighth and twenty fourth. कुछ इंफॉर्मेशन टोक्यो ओलंपिक्स के बारे में। मैरी कॉम, मनप्रीत सिंह, बजरंग पूनिया ये फ्लैग बेयरर्स थे ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी में।
एंड नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता इंडिया के लिए जैवलिन थ्रो के इवेंट में। पैरालंपिक्स में Tek Chand and Avani Lekhara flag bearers थे। इसमें सुमित अंतिल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, मनीष नारवाल एंड अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल्स जीते इंडिया के लिए। अगला सवाल है that India's first dugong sanctuary was to be set up in which of the following state? So इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। ये एक बहुत ही वैल्यूएबल सेंचुरी होने वाली है तमिलनाडु की, जिसमें हम दुगोंग्स जो कि सी काउज माने जाते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए बनाएंगे। अगला सवाल है नोबेल प्राइज के बारे में, जिसमें हमें मैच करना है इनमें से कौन सा करेक्ट है उसके बारे में। सो, बाकी सब गलत होते हुए option C is the only one जो करेक्टली मैच्ड है। नोबेल प्राइजेस रिसेंटली अनाउंस किए गए थे, जिन्हें पहली बार 1901 में ऑर्गेनाइज किया गया था। बाकी सभी नोबेल प्राइजेस आपको प्रोवाइड किए गए हैं। अगला है about who came out as winners in hockey junior world cup 2021। So जो ट्वेल्थ एडिशन था इसे जीता गया है अर्जेंटीना के द्वारा, जिसे भुवनेश्वर में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट दिया गया टिमथ क्लिमिट को, गोलकीपर एंटन ब्रिंकमैन और top goal scorer to Miles Buckins. अगला है इंडेक्स के बारे में कि इंडिया का रैंक क्या है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। इस बार के इंडेक्स में इंडिया ने काफ़ी बुरा परफॉर्म किया और इंडिया का रैंक है ऑप्शन डी 101st, जो कि हमारी नेबरिंग कंट्रीज नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान इनसे भी बुरा है। इसे जॉइंटली पब्लिश किया जाता है well hunger hive and concern wild life के द्वारा। Next is about Henley passport index कि इनमें से सबसे अच्छा पासपोर्ट कौन सी कंट्री का है। So the correct answer is option B, Japan. Basically Henley passport index दुनिया के मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट्स को रैंक करता है, जिसमें Japan and Singapore have top the rank and India का रैंक था 90th। Next is about how many acts were repealed under the farm laws. Recently winter session में हमने 3 लॉज को रिपील किया है, जो कि empowerment protection, trade and commerce and essential commodity से रिलेटेड था। अगला है इंडिया का पहला फूड म्यूजियम कहाँ पे सेटअप किया जाने वाला है। सो, इसका करेक्ट आंसर है option B, Tamil Nadu. Next is about Falguni Nayar. She became India's wealthiest self made female billionaire. आपको बताना है that she is the CEO of which company. So yes, the correct answer is Nykaa, option A. Nykaa's founders worth recently reached around 6.5 billion, जिनसे वो बन गई इंडिया की wealthiest self made female billionaire.
Fortieth question is about who was awarded the Ballon d'Or winner for the seventh time, सातवीं बार जिन्हें ये अवार्ड दिया गया। सो, वैसे तो ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी है। Yes, the correct answer is option D Lionel Messi, because option A B C तो टेनिस प्लेयर्स के बारे में है। तो ऐसे कॉमन सेंसेस अगर हम लगाएंगे तो हमारे आंसर्स ईजिली आ सकते हैं। बैलन डी'ओर सबसे oldest and the most prestigious award माना जाता है फुटबॉल इंडस्ट्री का, जिसे इस बार लियोनेल मेसी को अवार्ड किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, which is about national logistics index. This is released by, तो ये रिलीज किया जाता है कॉमर्स मिनिस्ट्री के द्वारा। इसमें हम लॉजिस्टिक्स और सर्विसेज के बेसिस में स्टेट्स और यूटीज को रैंक करते हैं। इसमें गुजरात ने स्टेट्स में और दिल्ली ने यूनियन टेरिटरीज में अच्छा परफॉर्म किया। अगला है choosing the odd one out, but यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट दिया है यूनेस्को का। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कोयम्बतूर। बेसिकली बाकी सभी जो सिटीज है ये यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क लिस्ट में आती है, जिसमें से श्रीनगर ने रिसेंटली इस लिस्ट को ज्वाइन किया। अगला है about Anju Bobby George. She was awarded as the woman of the year by which of the following? तो इन्हें ये अवार्ड दिया गया by World Athletics. She is an Indian sprinter और इनके कंटिन्यूस एफर्ट्स की वजह से इन्हें ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट इज अबाउट भूटान के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड के बारे में, दैट इनमें से किन्हें ये अवार्ड दिया गया। So yes, the correct answer is option C, Mister Narendra Modi. So for his unconditional friendship with Bhutan, Order of the Dragon King, जो कि भूटान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये प्रोवाइड किया गया। Next is about which of the following has not been included in the list. Not के बारे में आपको यहाँ पे बताना है। Yes, so the correct answer is option A, Sua dance. Basically बाकी सभी जो यहाँ पर दिए गए हैं ये सभी यूनेस्को की representative list of intangible cultural heritage of humanity में आते हैं और इन सभी में से दुर्गा पूजा को रिसेंटली इसके अंदर इंक्लूड किया गया और अब टोटल इंडिया के पास 14 एलिमेंट्स हैं। अगला सवाल है विजय दिवस के बारे में कि रिसेंटली कौन सी एनिवर्सरी इस दिवस की सेलिब्रेट की गई। So the correct answer is option D, fiftieth. So Vijay Diwas basically 1971 की वॉर जो पाकिस्तान के साथ लड़ी गई थी बांग्लादेश लिबरेशन के लिए, उसके लिए इसे सेलिब्रेट किया जाता है और इस साल 2021 में इसकी फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी। अगला सवाल है एशिया यूथ पैरा गेम्स के बारे में कि 2021 का वर्जन कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। So the correct answer is Manama, Bahrain. इसी से रिलेटेड एक और सवाल है, आपको कॉमन एलिमेंट ढूंढना है नित्याश्री, संजना कुमारी, पलक कोहली, नेहल गुप्ता और अभिजीत सखूजा के बीच में। So the correct answer is option A, that all of them have won gold medals for India. Recently fourth edition इसका ऑर्गेनाइज किया गया था और इसमें ईरान ने मेडल टैली को टॉप किया और इंडिया की रैंक थी फिफ्थ।
अगला जो एशिया पैरा यूथ गेम्स है वो ताशकेंट में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। नेक्स्ट है स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स के बारे में कि ये किसके द्वारा रिलीज किया जाता है। तो ये जो है एफएसएसएआई यानी food safety and standards authority के द्वारा रिलीज किया जाता है। इसमें लार्ज स्टेट्स की कैटेगरी में गुजरात, स्मॉल स्टेट्स में गोवा और यूटीज में जम्मू कश्मीर ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया। फिफ्टियथ क्वेश्चन तक हम पहुंच चुके हैं और सवाल है that who were the winners in the T twenty world cup 2021। हम यहाँ पे विनर्स की बात कर रहे हैं। तो विनर थे ऑस्ट्रेलिया और इन्होंने न्यूजीलैंड को डिफीट किया था। प्लेयर ऑफ द सीरीज दिया गया डेविड वार्नर को और 2016 में वेस्ट इंडीज ने यह कप जीता था। तो इसी के साथ हमारा Part 1 यहाँ खत्म होता है। अब बारी आती है हमारे अनाउंसमेंट की। तो हमने एक्सक्लूसिवली एक नए कोर्स को लॉन्च किया है जिसमें Current Affairs आपको वीडियो फॉर्मेट में प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स जैसे CLAT, यूजीपीजी, एलेट या डीयू के एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे इस कोर्स को ज़रूर चेकआउट कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है। और अब मिलते हैं इस Compilation के नेक्स्ट पार्ट में।